Hey my beautiful viewers, welcome to MT kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन कटलेट, जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है और इफ्तार के लिए तो बहुत ही अच्छे हैं। मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा तेल ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे मैं 400 ग्राम उतना चिकन ले रही हूँ और यहाँ पे हमें चिकन को अच्छे से पानी से अलग कर लेना है। और मैं यहाँ पे एक टेबल स्पून उतना तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ और अच्छे से फैला लूँगी तेल को। और इसी में मैं ऐड करने जा रही हूँ पंद्रह से बीस उतने लहसुन की कलियाँ। जो हमें यहाँ पे लहसुन की कलियों को थोड़ा सा ही पकाना है, जलाना नहीं है, इसलिए थोड़ा सा पका लेंगे तेल में, क्योंकि थोड़ा सा कच्चापन दूर हो जाए इसका। और इसी के साथ यहाँ पे मैं ऐड करने जा रही हूँ चार बारीक सी कटी हुई प्याज। हमें यहाँ पे प्याज को थोड़ी देर तक ही पकाना है, प्याज का कलर नहीं चेंज होना चाहिए, इस तरह से हमें पका लेना है प्याज को। अच्छे से चला चला कर, जलाना नहीं है हमें यहाँ पे, वरना टेस्ट बिगड़ जा सकता है। इसी तरह से हमें प्याज को पका लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चिकन कीमा, जो मैंने 400 ग्राम चिकन ली थी बोनलेस वाला, उसे अच्छे से मिक्सी के जार में डालकर कीमा बना लिया है। और इस कीमे के साथ मैं यहाँ पे ऐड करने जा रही हूँ एक टेबल स्पून उतना नमक और हाफ़ टेबल स्पून उतना लहसुन का पेस्ट और हाफ़ टेबल स्पून उतना अदरक का पेस्ट। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है हमें और तीन से चार मिनट तक ऐसे ही चलाकर पकाना है। देखिए यहाँ पे चार मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी, जैसे कि चार उतनी कटी हुई हरी मिर्च जो अच्छे से बारीक से काट लिया है मैंने, और उसी के साथ यहाँ पे मैं ऐड करने जा रही हूँ एक टेबल स्पून उतना लाल मिर्च पाउडर, आप यहाँ पे अपने हिसाब से यूज़ करें, और उसी के साथ एक टेबल स्पून उतना सोया सॉस और एक टेबल स्पून उतना विनेगर और वन फोर टेबल स्पून उतना ब्लैक पेपर पाउडर। अब हम इन सब चीज़ों को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से एक बार मिक्स होने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। और यहाँ पे हमें बीच-बीच में चलाते ही रहना है, क्योंकि हम इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे, इसलिए हम बीच-बीच में चलाते ही रहेंगे पाँच मिनट के अंदर। अब मैं इसे ढककर रख देती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने ढककर रख दिया है और थोड़ी-थोड़ी देर के लिए हम इसे देखते ही रहेंगे और चलाते ही रहेंगे।
और फिर से मैं थोड़ा सा ढक कर रख दूँगी यहाँ पे। जब तक इसका पानी अच्छे से सूख ना जाए, तब तक हमें इसे पका लेना है। देखिए यहाँ पे पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं पानी पूरी तरह से अच्छे से सूख चुका है। इसमें बिल्कुल भी थोड़ा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर आपका रह जाए तो अच्छे से फिर से पका लेना, जब तक पानी कम ना हो जाए तब तक। और देखिए यहाँ पे पूरा पानी सूख चुका है पूरी तरह से। अब मैं इसमें मुट्ठी भर के धनिया के पत्ते डालूँगी और अच्छे से फिर से एक बार मिक्स कर लूँगी। और ऐसे ही एक मिनट तक मैं मिक्स करके पकाऊँगी और यहाँ पे मैं गैस के फ्लेम को भी बंद कर दूँगी और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। तब तक मैं अब यहाँ पे बनाने जा रही हूँ ब्रेड क्रम्स। मैं यहाँ पे ब्रेड क्रम्स बनाने जा रही हूँ जो हम आसानी से एक महीने तक रख कर यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हमें यहाँ पे ब्रेड के इन किनारों को कट कर लेना है। यहाँ पे हम ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए इन किनारों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इस, इसी तरह से हमें किनारे काट लेने हैं और मैं इन सब पीसेस का अब मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से दरदरा सा पाउडर बना लूँगी। हमें यहाँ पे नाजुक सा पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा सा पाउडर बना लेना है। देखिए यहाँ पे मैंने पाउडर बना लिया है और एक पैन भी रख लिया है मैंने और इसे पकाने में हमें तेल, घी, बटर किसी का भी इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ हमें यहाँ पे ब्रेड क्रम्स को ही पकाना है। इसलिए हमें यहाँ पे सबसे पहले लो फ्लेम रख लेना है और यहाँ पे मैं ब्रेड क्रम्स को ऐड कर रही हूँ और मैं इसे 12 से 13 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भून लूँगी। जब तक ये क्रिस्पी बन जाए तब तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है, मतलब 12 से 13 मिनट तक लो फ्लेम पर। जैसे जैसे हम इसे भूनते जाएंगे वैसे ही ब्रेड क्रम्स थोड़े कम होते जा रहे हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और यहाँ पे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं ब्रेड क्रम्स। अब मैं यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसे हम एयर टाइट कंटेनर में डालकर एक महीने तक आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए, बाद में एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए। और देखिए यहाँ पे चिकन भी अच्छे से ठंडा हो चुका है और मैंने यहाँ पे एक कटोरे में आलू भी रख लिया है जो अच्छे से उबाल कर मैश कर लिया है। अब मैं इस चिकन में इस आलू को ऐड कर दूंगी। यहाँ पे मैं दो आलू को अच्छे से उबाल कर मैश कर ली हूँ, देख सकते हैं आप यहाँ पे। और अच्छे से इस चिकन में मिक्स कर लूँगी अब, क्योंकि इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आ जाता है।
और देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ चीज़। अगर आपको यहाँ पर नमक और मिर्च कम लग रहा हो तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चीज़। और यहाँ पे आप चीज़ अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे इतना लिया है और इसमें मैं मिक्स कर दूँगी और फिर से अच्छे से हाथों की मदद से इन सब चीज़ों को मिला लूँगी। देखिए यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुका है और मैं यहाँ पे चिकन कटलेट बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, जितने बड़े चाहें उतने बड़े। मैं यहाँ पे इतने बड़े बना ले रही हूँ, देख सकते हैं आप यहाँ पे। मैं यहाँ पे एक प्लेट में मैदा ली हूँ और इस कटलेट को मैं अच्छे से डस्ट कर लूँगी। ऐसा हम इसलिए करते हैं, जब हम अंडे में इसे डिप करेंगे ना, तब अच्छे से अंडा एब्जॉर्ब हो सके, इसलिए हमें इस तरह से कर लेना है। यहाँ पे मैं अंडे को अच्छे से फेंट ली हूँ, थोड़ा सा नमक डालकर। अब मैं इस कटलेट को इसमें डिप करूँगी। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने अच्छे से डिप कर लिया है चिकन कटलेट को। अब मैं इसे ब्रेड क्रम्स में डालकर अच्छे से कोट कर लूँगी। देखिए यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स में अच्छे से चिकन कटलेट को कोट कर लिया है और इसे अब मैं प्लेट में रख लूँगी। और इसे किस तरह से स्टोर किया जाता है ये मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, देखते रहिए आगे तक। यहाँ पे मैंने चिकन कटलेट बना लिया है और इसे किस तरह से स्टोर किया जाता है ये मैं आपको दिखाने जा रही हूँ, देखते रहिए। इसे हम आसानी से दो से तीन हफ्ते तक फ्रीज़र में रखकर खा सकते हैं। ये इफ्तार के लिए भी बहुत ही अच्छे हैं, टाइम बच जाता है। इसलिए हमें यहाँ पे सबसे पहले एक एयर टाइट कंटेनर लेना है। अब मैं इसमें एक बटर पेपर रख लूँगी नीचे से। सबसे पहले बटर पेपर का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये नीचे से चिपक ना जाए, इसलिए सबसे पहले हमें यहाँ पे एक बटर पेपर को यहाँ पे मैं बिछा दूँगी, देख सकते हैं आप यहाँ पे, और इसके ऊपर से चिकन कटलेट्स को रख दूँगी। देखिए इसके ऊपर से फिर से एक बटर पेपर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, और फिर से यहाँ पे मैं तीन रख दूँगी। आपके कंटेनर में जितने रख सकते हैं उतने आप रख लीजिए। और फिर से इसके ऊपर से बटर पेपर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। इसी तरह से हमें बटर पेपर का इस्तेमाल करना है। हम आसानी से दो से तीन हफ्ते फ्रीज़र में रख कर खा सकते हैं। जब आप इसे फ्रीज़र से बाहर निकाल कर खा रहे होंगे तब इसे आप गरम-गरम तेल में ही तलिए। इस तरह से हमें ढक्कन लगाकर फ्रीज़र में रख देना है और जब भी हमें खाने का दिल हो तब हम इसे निकाल कर खाएंगे। अब मैं इसे फ्राई करने जा रही हूँ, इसलिए यहाँ पे मैंने तेल लिया है जो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें चिकन कटलेट्स को ऐड करूँगी और यहाँ पे हमें फ्लेम मीडियम रखना है। अगर हम हाई फ्लेम रखेंगे तो ये जल जा सकते हैं, इसलिए हमें मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि पहले से ही चिकन पक चुका है। इसलिए हम इन चिकन कटलेट्स को दो से तीन मिनट तक इस तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर।
देखिए, इसी तरह से हमें दो से तीन मिनट तक पका लेना है। और यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ क्योंकि ये अच्छी तरह से पक चुके हैं। और जितने बचे हुए कटलेट्स हैं उन्हें भी मैं फ्राई कर लूँगी। यहाँ पे 12 से 13 उतने कटलेट्स आसानी से बन सकते हैं। और देख सकते हैं आप यहाँ पे चिकन कटलेट्स बन चुके हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपको यहाँ पे तोड़ कर भी बता रही हूँ, देख सकते हैं आप यहाँ पे कितने अच्छी तरह से बन चुके हैं। अगर आपको मेरी बनाई हुई चिकन कटलेट की रेसिपी अच्छी लगी हो तो mt kitchen चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना क्योंकि बढ़िया बढ़िया सी वीडियो जल्द से जल्द आपके पास पहुंच सके।